हेलो गाइज, वेलकम टू विजन ओनलाइन स्टडी, I am जुफ राज मलिक and you are watching my channel So guys, आज बात करते हैं कोट अपडेट की, आज तारीक सत्रा की जो कोट अपडेट है उसको मैं बता रेता हूँ कि कमेटी के अनुसार दो प्रशनों पर और सुनवाई कईगी जिसे गलत माना गिया और जिसके अंतरगत उसके नमबर सभी को मिल जाएंगे और उससे पहले एक कोशन गलत था उसको भी कमेटी ने गलत माना तो टोटल तीन कोशन हो गए हैं जिसको कमेटी ने गलत मानकर कोर्ट को बताया और कोर्ट ने भी हामी भर दी और दोनों जजों ने मिलकर कहा कि तीन कोशन पर ही अब सिर्फ बात है और उसके बाद unseen passage और out of slay जबस के बात की गई जिसके बारे में भी जच ने कहा दिया कि फिफ्ट क्लास के द्यापक को इतना तो पता ही होना चाहिए और इतनी नोलिज होनी चाहिए तो इसके ओपर कोई भहस नहीं बनती तेकर फेंट्स तो बात इतनी है कि जो अपडेट है वो सिर्फ यही रहेगी कि तीन नमबर सबके भढ़ सकती हैं यही कोट का अंतिम निर्ने होगा कल 18 तारिक को कोट का अंतिम निर्ने आ जाएगा और उसके बाद ही कुछ पता लगेगा कि आगे की रिपोर्ट क्या है कमेटी की रिपोर्ट सारवजिनिक हुई या नहीं हुई चर्चा करते हैं उसके बारे में और क्या-क्या हुआ और तीन अंग को गलत माना है कोर्ट ने और इसी के अकोर्डिंग ग्रेस मान कर जो कोर्ट है वो तीन अंग सारवजनिक कर देगी और इसके लब कोर्ड से जब कहा गया कि आप कमेटी की रिपोर्ट को सारवजनिक कहो तो कोर्ट ने फिलाल मना कर दिया है और जज़ की यही सहमती थी कि हम कमेटी की रिपोर्ट से सहमत है और हम यही चाहते हैं कि कमेटी हमारे अकोर्डिंग कमेटी नंबर को तीन नंबर एनी तीन प्रश्णों पर बात है और इनी प्रश्णों को पर हम रिपोर्ट बनाने वाले हैं और कल अठारा तारीक को जो जज हैं वो अपना फैसला सुना देंगे इसे इलेटिड और उसके बाद भी रिजवान या और उसकी टीम पूरी जी टीम हैं बड़े-बड़े महा दिवक्ता जी हैं उन्हांने यही कहा है कि हम इस नयाय से संतुष नहीं हैं और सम्मान करते हुए नयायल लेका उन्हांने कहा है कि हम आगे की रणनीती त्यार खर रहे हैं अभी हम संतुष नहीं हैं तो क्या होगा कि आगे सुप्रीम कोर्ट जाएंगे तो भरती और जादा रुख जाएगी या आगे कि इनकी रणनीति क्या होगी तो मैं कल या परसो की वीडियो में आपको बताऊंगा फिलाल इतना कि दो से ती नंबर सब ही के भर सकते हैं कल की रिपोर्ट के अनुसार और परसो आपको पता लग जाएगा कि आगे क्या होने वाला है खैर अकोर्डिन टू मी जल्द ही आपकी भरती शुरू हो जाएगी और देखते हैं क्या होता है मैं या जून जून तक में भी शायद वेपर हो जाए बाकी बात तो परसो ही पता लगेगी कल की रिपोर्ट के बाद आगे का हिसाब क्या बनता है उससे परसो ही मैं आपको सब कुछ बता पहूंगा दोस्तों अभी सिर्फ इतना कि तीन अंकों को ही गलत माना है कोर्ट ने वो तीन अंक सब को मिल सकते हैं इसी के साथ म कल फिर मिलेंगे और मैं आपको आगे की रिपोर्ट पूरी जानकारी आगे की दूँगा हाला कि कोशन और भी पे ही चांसीर सी बने हुए थे बट फिर भी कोर्ट ने उन सभी को सही माना है और सरकार को बोला है कि जल्द से जल्दी आगे की कारवाही शुरू के जाए तो आगे क्या होता है मैं भी यही चाहूंगा कि जल्द से जल्दी एक्जाम हो जाए जिससे की बरती थोड़ा आगे बढ़े लेकिन शायद बाकि सब यह नहीं मच चाह रहे हैं जो भी है जो भी होगा आपको पता लग जाएगा थैंक्यू सो मच वीडियो देखने के लिए आ हमाई Facebook group से आप जुड़ सकते हैं जिसकी help से आपको मिलेगी सारे जानकारी थैंक्यू सो मच